ये आकाशवाणी है। अब आप आशुतोष जैन से समाचार सुनिए। दिल्ली सामूहिक दुष्कर्म की पीड़ित लड़की के शव को आज विशेष चार्टर्ड विमान से दिल्ली लाया जा रहा है। सिंगापुर के माउंट एलिजाबेथ अस्पताल में आज तड़के सवा दो बजे उसकी मृत्यु हो गई थी। सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त टी सी ए राघवन ने संवाददाताओं को बताया कि पीड़िता के शव के साथ उसके माता पिता भी जा रहे हैं। इस लड़की को बेहद नाजुक हालत में बृहस्पतिवार को सिंगापुर के माउंट एलिजाबेथ अस्पताल में दाखिल कराया गया था। इससे पहले दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में उसके तीन ऑपरेशन किए गए। सिंगापुर अस्पताल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉक्टर केल्विन लोह ने एक वक्तव्य में कहा है कि कल रात पीड़िता की हालत बेहद गंभीर हो गई थी। उसके अंगों ने काम करना बंद कर दिया था। डॉक्टरों ने उसका जीवन बचाने के भरपूर प्रयास किए। उसे वेंटिलेटर पर रखा गया था और एंटीबायोटिक्स की अधिकतम खुराक दी जा रही थी। इस घटना को लेकर देश में बहुत आक्रोश फैला और विरोध प्रदर्शन हुए, जिसमें दिल्ली की एक पुलिसकर्मी की मौत हुई। इस बीच राजधानी दिल्ली में सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। पुलिस ने india गेट और रायसीना हिल्स तक के रास्ते बंद कर दिए हैं। राजपथ पर तथा india गेट और रायसीना हिल्स को जोड़ने वाली रास्तों पर बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी तैनात हैं। मध्य दिल्ली के 10 मेट्रो स्टेशन एहतियातन अगले आदेश तक बंद रहेंगे। राजीव चौक और केंद्रीय सचिवालय स्टेशनों पर गाड़ियाँ बदलने की सुविधा जारी रहेगी। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, गृहमंत्री, कांग्रेस अध्यक्ष और कई अन्य नेताओं ने पीड़िता की मृत्यु पर शोक व्यक्त किया है। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने अपने संदेश में कहा है कि वो एक बहादुर लड़की थी और भारतीय युवा वर्ग तथा महिलाओं का एक बेहतरीन उदाहरण थी। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने अपने शोक संदेश में कहा है कि उन्हें सामूहिक दुष्कर्म और बर्बर हमले की शिकार लड़की की मौत की खबर सुनकर गहरा दुख हुआ है। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने television पर एक संदेश में कहा कि अपराध को अंजाम देने वालों को शीघ्र और उपयुक्त दंड मिलेगा। दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित ने घटना को शर्मनाक लोगों से शांति बनाए रखने की अपील भी की। दिल्ली सामूहिक दुष्कर्म मामले में तीन जनवरी को पुलिस द्वारा आरोप पत्र दाखिल किए जाने की संभावना है। कानून व्यवस्था से संबद्ध विशेष पुलिस आयुक्त धर्मेंद्र कुमार ने बताया कि आरोपियों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा 302 के तहत आरोप पत्र दाखिल किया जाएगा। इससे पहले दिल्ली पुलिस ने अभियुक्तों के खिलाफ इसी धारा के तहत हत्या के आरोप लगाए थे। आंध्र प्रदेश में अलग तेलंगाना राज्य की मांग को लेकर आज बंद रखा गया। तेलंगाना के कई जिलों में बसें नहीं चल रही हैं, हालाँकि रेल सेवाएँ सामान्य हैं। कई जगहों पर दुकानें और पेट्रोल पंप स्वेच्छा से बंद किए गए हैं। तेलंगाना राष्ट्र समिति टीआरएस समर्थकों ने कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन किए। कई प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया। बंद को देखते हुए उस्मानिया और काकतिया विश्वविद्यालयों की आज की परीक्षाएँ रद्द कर दी गई हैं। पुलिस ने सुरक्षा के व्यापक इंतज़ाम किए हैं। टीआरएस ने तेलंगाना को राज्य का दर्जा देने के मामले में केंद्र सरकार द्वारा कोई निर्णय न लेने के विरोध में बंद का आयोजन किया है। जापान के नए प्रधानमंत्री शिंजो अबे ने ऑस्ट्रेलिया और भारत को शामिल करके जापान अमेरिका सुरक्षा भागीदारी को विस्तृत करने का आह्वान किया है। जापान इस समय चीन के साथ गंभीर द्विपक्षीय सीमा विवाद का सामना कर रहा है। उन्होंने कहा कि जापान, अमेरिका और भारत के बीच पारस्परिक सुरक्षा सहयोग का विस्तार इस क्षेत्र में शक्ति संतुलन के लिए फायदेमंद होगा। श्रीलंका में पिछले पंद्रह दिनों से बेमौसम बरसात से करीब चार लाख लोगों का जीवन प्रभावित हुआ है। करीब चालीस हजार लोग बेघर हो गए हैं, जिन्हें दो सौ बयालीस राहत शिविरों में रखा गया है। मौसम विभाग ने देश के अनेक भागों में वर्षा जारी रहने की चेतावनी दी है। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान और जाने माने क्रिकेटर कमेंटेटर टोनी ग्रेग का आज सिडनी में निधन हो गया। वे छियासठ वर्ष के थे। ग्रेग ने इंग्लैंड के लिए अट्ठावन टेस्ट मैच में तीन हजार पाँच सौ निन्यानवे रन बनाए और एक सौ इकतालीस विकेट हासिल किए थे। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने आज मोहन बागान क्लब को आई लीग से दो वर्ष के लिए निलंबित कर दिया। नौ दिसंबर को मोहन बागान ने ईस्ट बंगाल के साथ मैच के दूसरे हाफ में सुरक्षा कारणों से मैदान पर उतरने से इनकार कर दिया था। फुटबॉल महासंघ ने इस मामले में न्यायमूर्ति ए के गांगुली की जांच रिपोर्ट के बाद ये निर्णय लिया है। भारत और पाकिस्तान के बीच तीन एक दिवसीय मैचों की क्रिकेट श्रृंखला का पहला मैच कल चेन्नई में होगा। आकाशवाणी से इस मैच का आंखों देखा हाल सवेरे आठ बजकर तीस मिनट से प्रसारित किया जाएगा। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।